सौतन की सुहाग रात पार्ट टू अगर आप कहें तो मैं आपका सर दबा दू अब नहीं नहीं रहने दो आप भी तो ठकी होगी देवी का आगे बढ़ती हुए कहती है ठक तो गई हूँ पर आपकी सेवा करना पहला धर्म है मेरा देवी का जट से समर्थ के पैर पकड़ कर दबाने लगती है ऐसे ही कुछ दिर निकल जाती है और समर्थ कहता है अब रहने दो देवी का तुम भी आराम कर लो तुम भी ठकी ठकी लग रही हो देवी का मना करते हुए उठ जाती है और अपने बालों को खोल कर समर्थ का सर दबाने लगती है और कहती है मेरी ठकावर तो आप ही दूर कर दोगे ना इतना क कहकर देविका अपने खुले बालों को समर्थ के उपड़ डालती है समर्थ देविका के जाल में सम्मोहित होने ही वाला होता है कि अचानक से दर्वाजे पर किसी की दस तक होती है समर्थ आवाज लगाती हुए कहता है कौन? भाई मैं हूँ सौम्या क्या है सौम्या क्या बात है देविका कैसा लग रहा है मेरी भावी बनकर कुछ बात आगे बढ़ी या नहीं बात आगे बढ़ती कैसे तू जो आगे कबाब में हटी अच्छे जल्दी बता किसलिए आई थी सौम्या छिठोली करते हुए कहती है क्या बात है देवी का बहुत जल्दी हो रही है वैसे मैं तो दूद का गिलास दिने आई थी आखिर मेरी सहली की सुहाग रात में कोई कमी नहीं होनी चाहिए देवी का दूद का गिलास लेती हुए जल्दी से दर्वाजा बंद कर लेती है और पीछे मुड़कर देखती है तो समर्थ तो सो चुका था देवी का समर्थ को उठाती हुए कहती है सुनिये समर्थ जी उठ जाए ना सौम्या दूद देने आई थी इसे पी ली जी फिर आप सो जाना समर्थ नींद में उठता है और दूद पीकर फिर से सूजाता है देवी का उसके बगल में बैठी कहती है सुनियो समर्थ जी आज हमारी पहली रात है और अब सो रहा है हो समर्थ नींद में ही कहता है सोने के लिए तो पुरी रात पड़ी है अब उठिये ना और कुछ दिर मुझसे बात तो करिये देवी का जिद करते हुए समर्थ को आदी मीन से उठा दीती है समर्थ उठकर बैठ जाता है और कहता है बोल गया देविकाजी आपका हुकम सर आखो पर सुनिए मैंने सुनाए कि पती अपनी पतनी को पहली रात कोई तौफा देता है आप मेरे लिए कुछ नहीं लाए क्या वो मैं कैसे भूल सकता हूँ लाया हूँ पर वो दूसरे रूम में रखा है तो दिखाए हैं ना क्या लाए है अगर अभी गया तो घर के सब लोग जाब जाएंगे और दस तरह के सवाल जवाब करेंगे मैं सुबह दिखाता हूँ ना समर्थ इतना कहा कर लेट जाता है और लेटे लेटे देविका से कहता है अच्छ सुनो देविका मुझे बहुत दीजा रही है बस सो रहा हूँ तुम भी सो जाओ देविका समर्थ की बात सुनकर कहती है आपको तो हमारी पहली रात की कुछ पड़ी ही नहीं है इतना कहकर देविका भी उसके करीब आकर लेट जाती है और सो जाती है अगली सुबह अधिरा समर्थ की रूम में सफाय करने आती है और देविका को उसके करीब लेटा देख रोने लगती है रोने की सिस्की सुनकर समर्थ की आँख खुल जाती है वो उठकर देखता है कि अधिरा उसके कमरे में रो रही है उसे देखते ही समर्थ बहुत गुस्से में आ जाता है और अधिरा से कहता है अधिरा तुम सुबसुब क्यों रो रही हो तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था जाओ यहां से समर्थ अधिरा का हाथ पकड़ कर रूम के बाहर कर देता है और कहता है अब बिना दर्वाजा नौक किया अंदर मदाना इतने में देवी का भी आ जाती है और समर्थ को भड़काते हुए कहती है हाँ समर्थ जी ये रो रोकर हमारे घर में अप्शकुन कर रही है और अब ये देखो कैसे मगरमच के आंसो दिखा रही है इतना कहकर देवी का अधिरा का हाथ पकड़ कर घसेटी है और कहती है अब क्या रोती रहेगी या कुछ काम भी करेगी मुफ्त में रोटिया तोड़ने को नहीं मिलीगी यहाँ पर चल उठी आंसे और कुछ काम कर अधीरा वहाँ से उठकर रोते रोते चली जाती है और जाकर रसोई में सब के लिए चाय बनाती है और चाय जाकर पहले अपनी सास को देती है चाय पीते ही मंजू अधीरा को गुस्से से कहने लगती है लगता है मुझे मानने की साजिश कर ली है अरे अभी तक तुन्हें धंकी चाय बनाना नहीं सिखा इतनी मीठी चाय बनाई है कि कहीं मैं शुगर की बिमारी से मर ही ना जाओं अरे जा जाकर तू उमर कहीं अधीरा मंजू की बात सुनकर दुखी होती है इतने में सौमया वहां जाती है और कहती है ये लो महरानी अभी यहीं बैठी है और मैं पूरे घर में देखाई अरे ओ महरानी यहां बैठ कर किसका मातम मना रही हो ओठ यहां से और जाकर हमारे कपड़े दो बहुत कपड़े पड़े हैं दोने को अधीरा वहां से कपड़े दोने चली जाती है और बैठे बैठे खुद को कोस्तने लगती है ये भगवान मुझे उठा ले तो अच्छा है मैं ठक नहीं हूँ इस जिंदगी से ऐसे ही कुछ दिन निकल जाते हैं अब समर्थ भी अपने काम पर जाना श देवीका उस समय वहीं से गुजर रही थी और समर्थ का घर आने का टाइम देखकर देवीका मंजु से कहती है माजी सुनिये आप कहें तो मैं दबा दू आपके पाउं पता नहीं अधीरा कहां है देवीका मंजु के पाउं दबाने बैठ जाती है और कुछी टाइम बाद स समर्थ भी वहां जाता है और देवीका को मां के पाउं दबाते देख बहुत खुश होता है उसी इधे अपने कमरे में चला जाता है समर्थ को देख मंजु देवीका से कहती है अच्छा सुन जा जाकर खाना लगा दे और समर्थ ठक कर आया है ओफिस से जाकर उसे पानी को पूछ ले देवीका उठकर समर्थ के लिए खाना लगा देती है और रात में समर्थ और देवीका सोनी की तयारी करते हैं समर्थ कहता है अच्छा देवीका सुनो ना मेरे पास आकर बैठो ज़रा अरे बापा मैं बहुत तक गई हूं मुझ नहीं दा रही है अरे आओ तो सह आज तुम मैं मा के पाउं दबातों देखकर बहुत अच्छा लगा अच्छे क्यों नहीं लगेगा भला पूरा दिन घर के काम किये हैं और शाम को मा की सेवा पर मेरा तो कोई हाथ बाटने वाला भी नहीं है घर में क्यों अधिरा और घर के बाकी लोग कहा जाते हैं अधि और मैं अरे ने आसा मत बोलू क्यों न बोलू आपने मुझे वादा किया था ना कि आप मुझे रवीवार को फिल्म दिखाने ले जाओगे और कपड़े भी दिलवाओगे पर आपने तो एक भी वादा पूरा नहीं किया अच्छा बाबा कल रवीवार है कल ही चलते हैं और तुमारी सारी शिकार दूर कर देता हैं खुश दोनों सो जाते हैं और अगली सुपा समर्थ और देविका बाहर खुनने चले जाते हैं अब समर्थ पूरी तरह से देविका के वश में हो जाता है देविका जो कहती समर्थ वही करता क्या समर्थ को कभी अपनी बहन और दू झाल